खलो दोस्तो मैं हूं रेविंद्र वर्मा और आप देख रहे हैं इलेक्टोनिक्स इंस्राजिंस प्रोजेक्ट चैनल मेरे चैनल पर आप लोगों को बहुत बहुत दोस्तों आज मैं LED बल्ब से ज्धालार बनाने जा रहा हूं इस ज्धालार को बनाने में आवस्थे समागरी होगी LED बल्ब और LED होल्डर और यह LED कैप और इस प्रकार की वायर इस वायर को खोल लेते हैं यह सभी समान आपको किसी भी electronic साथ में आसानी से मिल जाएगा जिसका यूज़ करके आप अपने घर पर ही एक अच्छे और मजबूत जाला लाइट बना सकते हो यह वायर महुत अच्छे क्वाल्टी का है दोस्तों क्योंकि रेडी में जाला लाइट में अधितर वायर ही खराब होता है इसलिए इसमें मैंने अच्छी क्वाल्टी का वायर योज़ किया है अब 6-6 इंच का वायर कटिंग कर लेते हैं आप चाहो तो इससे आउर भी लंबा रख सकते हो LED को जितने जितने दूरी में रखना है उस हिसाब से वायर कट कर लेना इस प्रकार से मैंने बहुत सारा वायर कट कर लिया है अब वायर को इस ट्रीपर की सहायता से उसको छीन लेते हैं छीले हुए वायर में सोल्डर पेस्ट लगा कर उसमें सोल्डिंग चिपकाते हैं ताकि सोल्डिंग करने में असानी हो सके अब कर लेते हैं सभी LED को LED होल्डर में लगाना स्टार्ट करते हैं इस प्रकर सभी LED में LED होल्डर लगकर रेडी हो चुका है दोस्तों सभी LED के पाजिटिव वायर में एक एक वायर सोल्डिंग करते जाते हैं इस प्रकार से वायर को सोल्डिंग करते जाते हैं यह वीडियो आपको पुरा ध्यान से देखना होगा दोस्तों तभी आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ आएगा क्योंकि हर LED में पाजिटिव और निगेटिव होता है अगर आप इसको सोल्डिंग करने में थोड़ा से भी मिस्टेक होगा तो यह एक भी बल्बल नहीं जल पाएगा estone च्छी च्छ च्छ च्ज च्छ च义 झाल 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 ये लगभग 50 LED में एक एक वायर को जॉल्डिंग कर चुके हैं दोस्तों अब इसके लिए कैप निकाल कर 50 पिक्स गिन लेते हैं सभी लेटी में पाजेटिव साइट वायर जोड़ चुके हैं अब उसमें कैप लगा लगा कर एक दूसरे लेटी के निगेटिव साइट जोड़ते जाना हैं इस क्रम में जोड़ने से जो लेटी सीरीज क्रम हो जाएगा LED का कनेक्शन पाजेटिव से निगेटिव निगेटिव से पाजेटिव इसी प्रकार से सभी को सोल्ड़ करते जाना है जजने हो कि यहीग जिगेटिव से झाल रितिव से इस्ताइटní प्रकार में जाना हिसे की जाना है इसे ज़से जो निग muchísय जाना हिसे दो कि अजदी का लागा का से जाना है झाल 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 सभी LED को सीरीज में जोड़ने का काम कम्प्रीट हो चुका है. अब इसमें जालर की मजबूती के लिए गांट लगा देते हैं. हर एलेडी के बाद गांट लगा लगा कर उसके कैप को पुछे से दबा कर लगा देते हैं. सभी में मैंने गांट लगा कर उसके कैप को बंद कर दिया है. अब इस जालर में न्यूटल के लिए एक वायर लगा देते हैं. जालर के एलेडी में निगेटिव साइट एक लंबी वायर जोड़ते हैं. अब उस वायर को घुमा घुमा कर उरे एलेडी जालर में लपेटना है. इस जालर में मैंने न्यूटल का वायर लपेट लिया है. यह डायोट से बना एक ब्रिज रेक्टिफायर है जो इसमें लगेगा और यह उसके लिए एक कैबिनेट है. एलेडी जालर बनाओगे तो इसमें ब्रिज रेक्टिफायर ज़रूरी होता है. क्योंकि हर एलेडी में प्लस माइनस होता है यह डीसी वोल्टेज में ही काम करता है और यह प्रिज रेक्टिफायर एसी को डीसी में पनवाट करता है. अब इसमें एक मेंस के लिए छोड़ा छोटा वायर और जोट देते हैं, जो कि पावर इन्पूट के लिए होगा. सरकिट को कैबिनेट में डाल कर उसके कैप लगा देते हैं, अब यह जालार लाइट पूर्ण रुप से कम्प्लीट हो चुका है, चलो अब इसके टेस्टिंग कर लेते हैं, यह जालार पूर्ण रुप से कम्प्लीट हो चुका है दोस्तों, अब मैं नेस्ट वीडियो में बताऊंगा कि इन सब जालारों की कनेक्शन 6000 से कैसे करें